सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं एसएससी मैथमेटिक्स की, जिसका कि टॉपिक है Quadratic Equation। जिसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो आए हुए हैं उन्हें डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, हम अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, आप देखिए उन्हें और एंजॉय करिए। देखिए, ये एसएससी सीजीएल 2017 का क्वेश्चन है। कई क्वेश्चन कई सेट बनते हैं, तो ये किसी सेट में रहा होगा। मैं क्वेश्चन को पढ़ता हूं, तब तक आप दीदार क्वेश्चन करिए। क्वेश्चन कह रहा है कि if alpha and beta are the roots of the equation x square plus x minus one is equal to zero, यानी एक्स इक्वेशन दी गई है x square minus x plus, plus x minus one is equal to zero, इसके रूट्स अल्फा और बीटा हैं, तो आपको उस इक्वेशन को निकालना है जिसके रूट अल्फा पावर फाइव और बीटा पावर फाइव हों। दैया दैया, बहुत टेक्निकल क्वेश्चन है, नहीं देख करके खतरनाक लग रहा है। क्वेश्चन कह क्या रहा पहले समझ लेते हैं, फिर हम अपना दिमाग लगाते हैं। देखिए, ये कह रहे हैं कि इक्वेशन दी हुई है x square plus x minus one is equal to zero, ये एक गिवन इक्वेशन है, ठीक है। तो इसके रूट्स दिए हुए हैं अल्फा बीटा, तो पहले तो इसे जो निकाल सकते हैं वो निकाल लें, आप निकाल लेते हैं। तो हम जानते हैं अगर इसको स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करें सेकंड डिग्री की, जो कि a x square plus b x plus c होती है, तो यहाँ पर ए की वैल्यू क्या है वन, बी की वैल्यू क्या है वन और सी की वैल्यू क्या है माइनस वन। तो इसके रूट्स दिए हैं अल्फा और बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू दी हुई है माइनस बी बाई ए यानी कि माइनस वन, और अल्फा इंटू बीटा दी है सी बाई ए यानी कि माइनस का वन। जरा ध्यान से देखिएगा एक लफड़ा, अगर यहां से मैं alpha into beta minus one है, अगर मैं बीटा की वैल्यू निकालूं तो क्या माइनस वन अपॉन अल्फा निकल सकता है? क्योंकि आपका जो रिक्वायरमेंट है वो क्या है, रिक्वायरमेंट है एक ऐसी इक्वेशन जिसके रूट्स हैं अल्फा की पावर फाइव बीटा की पावर फाइव, यानी आपकी इक्वेशन का जो नई इक्वेशन है उसके रूट्स हैं अल्फा की पावर फाइव बीटा की पावर फाइव। अब कभी-कभी अल्फा की पावर दो हज़ार दे दी जाती है, तो यानी कि आपकी इक्वेशन कैसे निकलेगी, x square minus sum of roots into x plus product of roots, ऐसे निकलेगी ना। तो भैया अल्फा प्लस बीटा के साथ हम क्या कर दें कि पावर फाइव आ जाए, तो आप कहेंगे सिंपल सी बात है पावर फाइव कर दो। अरे भैया पावर फाइव करोगे तो केवल अल्फा की पावर फाइव प्लस बीटा की पावर फाइव ही थोड़ी आएगी, और भी छोटी छोटी पावर्स आएंगी, उनका क्या ले जाएंगे। तो उसके लिए आपको तो थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, जरा सावधान। यानी बीटा को क्या लिखा जाता है माइनस वन अपॉन अल्फा, और अगर हम बीटा को यहाँ रख दें एज अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू है माइनस वन, तो यानी कि alpha minus one upon alpha की वैल्यू है माइनस वन। ये रिजल्ट का हम इस्तेमाल यहाँ पर करेंगे। देखो ध्यान से, आपको पहले तो एस चाहिए, यानी भाई x square minus sum of roots into x plus product of roots, ऐसे लिख दे रहे हैं। आपको एस चाहिए, तो एस का मतलब आपको क्या चाहिए, अल्फा की पावर फाइव प्लस बीटा की पावर फाइव चाहिए, और बीटा की वैल्यू आपके हिसाब से क्या है, माइनस का वन अपॉन अल्फा है, यानी कि आपको अल्फा की power five minus one upon alpha की पावर फाइव चाहिए, ये आपकी रिक्वायरमेंट है। और आपको गिवन है अल्फा माइनस, हम बीटा का काम ही खत्म कर दिया, आपको दिया है alpha minus one upon alpha. आपने कहा ऐसा क्यों किया, क्योंकि हम अगर x minus one upon x की कुछ पावर करते हैं ना, तो जब टू ए बी और मल्टीप्लाई होता है तो अल्फा और वन अपॉन अल्फा कैंसिल हो जाता है, थोड़ा ईजी पड़ जाता है, इसलिए हमने किया। तो हमने कहा देखो ऐसा है कि हम एक थोड़ा दिमाग लगा दें। अब यहाँ पर आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है, हम डायरेक्ट लिखे दे रहे हैं फिलहाल। देखिए आप कहेंगे देखो भैया ऐसा है कि अल्फा स्क्वायर का मल्टीप्लाई जब अल्फा क्यूब से करेंगे तो अल्फा की पावर फाइव आएगा, और वन अपान अल्फा स्क्वायर का multiply one upon alpha cube minus से करेंगे तो minus one upon alpha power five आएगा। तो हमने कहा देखो ऐसा करते हैं कि alpha square plus one upon alpha square और alpha cube minus one upon alpha cube करेंगे तो ये चीज़ आनी चाहिए, आएगी नहीं आएगी हमको नहीं मालूम। तो ब्रैकेट खोल करके देख लेते हैं। देखो जब हम अल्फा स्क्वायर का मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो आएगा अल्फा की पावर फाइव, सही कहा। जब अल्फा स्क्वायर का मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो आएगा माइनस का वन अपान अल्फा। जब वन अपान अल्फा स्क्वायर का इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा प्लस का अल्फा, और जब इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो माइनस का वन अपान अल्फा की पावर फाइव, यानी अल्फा की पावर फाइव आया, माइनस वन अपान अल्फा फाइव आएगा, प्लस अल्फा आया, माइनस वन अपान अल्फा, ये एक्स्ट्रा आ गया। इसके मल्टीप्लाई करने पर अल्फा की power five minus one upon alpha की पावर फाइव तो आया ही आया है, ये टर्म एक्स्ट्रा आ गया प्लस का, तो इतना ही माइनस कर दो। इसी टर्म को हम यहाँ पर माइनस कर देते हैं, alpha minus one upon alpha चलेगा। तो आप अगर इसको कैलकुलेट करेंगे तो इस प्लस अल्फा को ये माइनस अल्फा कैंसिल कर देगा और ये माइनस वन अपॉन अल्फा को ये प्लस, ये पूरा पूरा टर्म कैंसिल हो जाएगा। समझ में बात आई नहीं आई? अब हमको इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ये तो निकल आया, हमको ये चाहिए और हमको ये चाहिए, ठीक है। इसको ऊपर कहीं लिख देते हैं फिर बात करते हैं। ये एस लिखा हुआ, ठीक है, एस निकाल रहे हैं, ठीक है। अब देखिए alpha square plus one upon alpha square निकालने के लिए आपके पास गिवन जो कंडीशन है वो ये है। अगर मैं इसका स्क्वायर कर देता हूँ, alpha minus one upon alpha का स्क्वायर कर देता हूँ, तो आप जानते हैं इसकी value alpha square plus one upon alpha square minus two होगी, है ना। और alpha plus one upon alpha की वैल्यू क्या है, माइनस वन अपॉन अल्फा की वैल्यू क्या है, माइनस वन। तो इसका स्क्वायर करेंगे तो वन आएगा, ये माइनस टू इधर ले आओ तो प्लस टू आ जाएगा, तो alpha square plus one upon alpha square, यानी alpha square plus one upon alpha square की वैल्यू कितनी होगी, थ्री। ये भाई साहब निकल आया, ये वैल्यू थ्री आ गई, ठीक। समझ में आई बात। अब क्या चाहिए, अब आपको चाहिए alpha cube minus one upon alpha cube. कहाँ से, जो गिवन है ना यहीं से निकालना पड़ेगा, तो यहाँ से निकालिए जरा। अब देखो ध्यान से, ये तो वैल्यू आ गई हमारे पास। अब हमारे पास एक फार्मूला और होता है, Alpha minus one upon alpha का होल क्यूब करेंगे तो आएगा alpha cube minus one upon alpha cube minus three into alpha into one upon alpha, alpha minus one upon alpha, मालूम है ना। A cube minus B cube minus three A B into A minus B, ठीक है। ये भाई साहब कैंसिल हो गए, इसकी वैल्यू दी है माइनस वन, उसका क्यूब करोगे तो माइनस वन आएगा। ये रिक्वायर है आपको alpha cube minus one upon alpha cube और माइनस थ्री, और इसकी वैल्यू है माइनस वन, तो ये प्लस का थ्री हो जाएगा ना, इसको इधर ले आओ तो माइनस का वन, ये प्लस का थ्री है, इधर आके हो जाएगा माइनस का three is equal to alpha cube minus one upon alpha cube, तो alpha cube minus one upon alpha cube आएगा माइनस का फोर, तो ये वैल्यू आ गई माइनस का फोर। यहाँ तक बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। और ये वैल्यू है माइनस का वन, तो ये माइनस, ये प्लस का थ्री, ये माइनस का फोर, ये माइनस का वन, बस हो गया माइनस का बारह और प्लस का वन यानी माइनस का ग्यारह। तो अल्फा की पावर फाइव प्लस बीटा की पावर फाइव की वैल्यू कितनी आ गई, एस की आ गई माइनस ग्यारह। तो अगर कोई इक्वेशन एक्स इस, देखो यहाँ लिखते हैं, अगर कोई इक्वेशन एक्स स्क्वायर माइनस और माइनस ग्यारह है, प्लस ग्यारह एक्स आ जाए, आगे क्या रहा पता नहीं, अगर किसी क्वेश्चन केवल ये दो टर्म है तो वही आपका सोल्यूशन होगा। लेकिन मजबूरी ये है कि आपके ऑप्शन में प्लस का ग्यारह एक्स एक ही में है डी पार्ट में, तो डी पार्ट सही है। अब आप कहें अरे <laughs> निकाल दो एक और पार्ट, निकाल लो। पी की वैल्यू क्या है, अल्फा की पावर फाइव इंटू बीटा की पावर फाइव है ना, यानी अल्फा इंटू बीटा की पावर फाइव, और अल्फा इंटू बीटा क्या है, माइनस वन, तो माइनस वन की पावर जब ऑड करोगे तो माइनस वन आएगी वैल्यू, तो माइनस वन, तो ये माइनस वन बराबर जीरो, ये इक्वेशन हो गया जाकर के। मान लीजिए एक्स स्क्वायर का जो टर्म है ना, एक्स स्क्वायर का टर्म और प्लस का इलेवन एक्स सब में होता तो फिर डिसाइडिंग फैक्टर होता है माइनस का वन, ठीक है। लेकिन अगर मान लिया प्लस का इलेवन आ रहा है और आपको <coughs> ये कंफर्म है कि आप सही हैं, गलती नहीं होनी चाहिए, तो आप उसको सही कर दो, ठीक है। तो this was the question in CGL 2017। ये एसएससी सीजीएल 2017 का क्वेश्चन है। जब तक हम क्वेश्चन पढ़ते हैं तब तक आप क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, साथ साथ में आप उस टॉपिक को सोचिए जो अगर आपने इस वीडियो को देखने के पहले हमारे, अ, प्लेलिस्ट में उस टॉपिक को पढ़ा हो तो। क्वेश्चन कह रहा है कि if the roots of the equation, equation दी है A B minus C x square plus B C minus x plus C A minus B is equal to zero are equal, then which of the following is true. यदि समीकरण A B minus C x square plus B C minus x plus C A minus B बराबर जीरो है के मूल बराबर हैं तो निम्नलिखित में कौन सा सही है। सावधान, अगर आपने इस टॉपिक को देखा हो तभी आप पहुँचे होंगे, मान के हम चल रहे हैं फिलहाल। नहीं मतलब बहुत बच्चे ईमानदार नहीं होते हैं पढ़ाई के प्रति, पढ़ते जरूर हैं कि ईमानदार नहीं होते। तो if you are not honest towards your study then you are बेकार में आप मेहनत कर रहे हैं। आप मेहनत मत करिए क्योंकि सफलता नहीं मिलने वाली है, क्योंकि आपको ईमानदार होना पड़ेगा। हमको पढ़ाने के लिए ईमानदार होना पड़ेगा, आपको पढ़ने के लिए ईमानदार होना पड़ेगा। देखिए हमने एक चीज़ बताई थी, पहले एक क्वेश्चन जो गिवन है उसको नोट कर लेते हैं। गिवन एक क्वेश्चन जो आपकी है वो क्या है, A B minus C x square, A B minus C, मेरी राइटिंग थोड़ा गंदी है, x square plus B C minus A x, C minus A x plus C A minus B is equal to zero. अभी हम टॉपिक नहीं बताएँगे क्या हमने बताया था, अभी बता रहे हैं। अगर इसको स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करें तो small A B C already question में है, तो हम कैपिटल ए बी सी से कंपेयर करते हैं। A x square plus B x plus C बराबर जीरो से कंपेयर करें तो ए की वैल्यू है ए बी माइनस सी और बी की वैल्यू है बी सी माइनस ए और सी की वैल्यू है सी ए माइनस बी। ये कैपिटल सी हम है और क्वेश्चन में स्मॉल सी है, ठीक है। तो कह रहे हैं इसके रूट्स इक्वल हैं, तो कंडीशन आपको निकालनी है कि कंडीशन क्या होगी, कुछ दी हुई कंडीशन है। ये क्वेश्चन, यही एग्जाम्पल मैंने उसमें डिस्कस किया था, उसमें हमको नहीं मालूम था एक क्वेश्चन आया हुआ है, बाई चांस होता मालूम भी हमको याद नहीं है, लेकिन हमने क्वेश्चन डिस्कस किया है। देखो ये नहीं मालूम था कि दोबारा इसमें हमको डिस्कस करना पड़ेगा। उसमें था कि अगर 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 किसी इक्वेशन में एक इक्वेशन ऐसी दी हुई है और अगर a plus B plus C zero है और रूट्स इक्वल हैं तो रूट्स हमेशा अल्फा और बीटा किसके इक्वल होते हैं, वन के इक्वल होते हैं। ये कंडीशन है। अगर ध्यान से देखें, अगर यहाँ पर a की वैल्यू क्या है, a की वैल्यू है A B minus A C plus, इसको खोलो, B C minus A B plus A C minus B C, तो ए बी माइनस का प्लस का कैंसिल हो जाएगा, A C minus plus cancel हो जाएगा, बी सी कैंसिल हो जाएगा, जीरो आ गया ना। इसका मतलब अल्फा बीटा यहाँ पर क्या है, वन है। ये कंडीशन थी वहां पर, ठीक है। तो इसका मतलब अगर हम अल्फा इंटू बीटा करेंगे तो क्या आएगा, सी बाई ए, कैपिटल हम लिख रहे हैं, तो अल्फा इंटू बीटा बोले तो वन और सी बोले तो C A minus B, A बोले तो ए बी माइनस सी, बस हो गई कंडीशन, यही कंडीशन है। अब इसको थोड़ा सा अमेंडमेंट करके जैसा दिया है उस फॉर्मेट में लेके आना है। अगर यही दिया होता ये आंसर लिख देते हैं हम। अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो आएगा A B minus A C is equal to A C minus B C. अब ये माइनस का ए सी उधर जाएगा, प्लस का हो जाएगा और बी सी को उधर ले आओ, तो आएगा A B plus B C is equal to two A C. इन सबको वैसे ये भी कंडीशन हो गई। अब ये डिपेंड करता है आपके बुक में किस तरीके से कंडीशन उसमें ऑप्शन में दी हुई है, ठीक है। तो अब थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, क्योंकि किसी के साथ ए बी है, किसी के साथ ए सी है, किसी के साथ बी सी है, हम तीनों को ए बी सी से डिवाइड कर देते हैं। तो ए बी को डिवाइड किया ए बी सी से, BC को डिवाइड किया ABC से और AC को डिवाइड किया ABC से, तो यहाँ पर two upon B is equal to one upon A plus one upon C, ये कंडीशन थी। और जो टॉपिक हमने डिस्कस किया था वहाँ भी इस कंडीशन को डिस्कस किया गया होगा। मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस टॉपिक का लिंक नहीं दूंगा। <laughs> बोले तो उल्टा बोल रहा है आदमी, लोग तो कहते दे दूंगा, अच्छा याद रहेगा तो दे दूंगा, ठीक है, कभी कभी नहीं याद रहता है क्योंकि बीएससी है, इंजीनियरिंग है, इसके वीडियोस बनाते बनाते इतना ठीक हम उसी में बिजी हो जाते हैं, ध्यान कभी कभी नहीं रहता है, फिर भी आप प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा। तो this is the question of SSC CGL 2017। इसका कौन सा पार्ट सही है? इसका बी पार्ट इज सही, ठीक है। Next in the next video, thank you.